C++ के अंदर Header Files क्या होती हैं देखते हैं इस वीडियो में। सो, सबसे पहले Header Files के बारे में बात करते हैं। जब हमें ऑलरेडी रिटर्न कोड को हमारे C++ प्रोग्राम में यूज़ करना है तो हम लोग Header Files का यूज़ करते हैं। सबसे पहले हम लोग प्रोग्राम में लिखते हैं हैश Include, फिर उस हेडर फाइल का नाम। तो हेडर फाइल में क्या होता है कि बहुत सारा कोड लिखा हुआ होता है और उसे हम लोग हमारे प्रोग्राम में यूज़ कर सकते हैं ताकि वो हमें दोबारा ना लिखना पड़े अगर हमें उसकी ज़रूरत है तो। ठीक है, अब यहाँ पर सेकंड स्लाइड में आते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है C++ Language also offers its users a variety of functions, one of which is included in header files. In C++, all the header files may or may not end with the .h extension. So uh, basically ये लिखा हुआ है कि जो header file होती है उसमें डॉट एच ज़रूरी नहीं है कि हो। ठीक है, अब यहाँ पर लिखा हुआ है it offers the features like library functions, data types. So syntax क्या होता है Header File को लिखने का, तो यहाँ पर देखते हैं। अगर जो फाइल है वो ऑलरेडी एक डिफ़ॉल्ट Header File है तो उसको लिखने का तरीका ये रहा, हैश Include फिर फाइल का नाम डॉट एच। ठीक है, अगर ऑलरेडी जो आ, हमारी Header File है वो डिफ़ॉल्ट है सिस्टम के अंदर तो उसको लिखने का तरीका ये है। और अगर हम खुद की Header File बनाना चाहते हैं तो उसका जो तरीका है वो नीचे दे रखा है, hash include file name dot H. ठीक है, कंडीशन ये है कि जो हमारी Header File जो हमने बनाई है वो सेम फोल्डर के अंदर प्रेजेंट होनी चाहिए। ठीक है, जिस Header File का हम लोग ज़्यादातर यूज़ करते हैं उसका नाम है आईओ स्ट्रीम। सो ये Header File क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या लिखा है, it is used as a stream of input and output using C in and C out. So अगर हमें C in and C out functions को हमारे प्रोग्राम में यूज़ करना है तो हमें आईओ स्ट्रीम फाइल ऊपर लिखनी पड़ेगी।